नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट एक सौ उनचास में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं 148 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ जिसका नाम है UP TGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से पिछले 148 प्रैक्टिस सेट आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, गुरु तेग बहादुर किसके शासनकाल में मारे गए? तो गुरु तेग बहादुर जो है किसके शासनकाल में मारे गए? ऑप्शन दिए जहांगीर, मोहम्मद शाह, शाहजहां, औरंगजेब है ये औरंगजेब। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, औरंगजेब के शासनकाल में। औरंगजेब के शासनकाल में गुरु तेग बहादुर का सरकलम किया था, सरकलम किया गया था। और ये जो है सिख के नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर। तो इसमें आपका राइट आंसर डी होगा, औरंगजेब। जहांगीर के समय में भी एक सिख गुरु की हत्या की गई थी जिनका नाम था गुरु अर्जुन देव। और तेग बहादुर यहाँ पर दिया है, अर्जुन देव पांचवें गुरु थे और तेग बहादुर नौवें गुरु थे ये। तो दो मुगल शासकों काल में दो सिख गुरुओं की फांसी देकर या सरकलम किया गया था। तो यहाँ पर तेग बहादुर पूछा जा रहा है, तेग बहादुर का आंसर होगा औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर दो है, जाकात क्या था? जाकात क्या था? सिक्का है, पद है, कर है या अस्त्र? जाकात क्या है? तो जाकात जो है एक प्रकार का कर है। जाकात एक प्रकार का कर है। और जाकात कर जो है मुसलमानों पर धार्मिक कर के रूप में लिया जाता था, और उनकी आय का ढाई प्रतिशत, उनकी आय का जो है ढाई प्रतिशत धार्मिक कर था जो मुसलमानों से लिया जाता था, और यह केवल मुसलमानों के हित में व्यय ही किया जाता था। तो ये ढाई प्रतिशत था जाकात जो सिर्फ मुसलमानों से लिया जाता था, ढाई प्रतिशत इसका था। क्वेश्चन नंबर तीन है, कृष्णदेव राय ने क्या किया? कृष्णदेव राय ने क्या किया? पुर्तगालियों से लड़ा, या उड़ीसा के राजा को पराजित किया, या श्रीलंका में सेना भेजी, या राजपूतों से संधि की? तो इसमें आपका राइट आंसर है वह है उड़ीसा के राजा को पराजित किए। तो कृष्णदेव राय ने जो है उड़ीसा के राजा को पराजित किए, और एक युद्ध हुआ था 1513 और 18 ईस्वी में, उड़ीसा की जो गजपति नरेश थे प्रताप रुद्रदेव, गजपति से युद्ध हुआ था। उसमें चारों युद्धों में जो है गजपति सेनाएं पराजित हुई। चार युद्ध हुआ था उड़ीसा और कृष्णदेव राय यानी विजयनगर साम्राज्य से, और चारों युद्ध में विजयनगर साम्राज्य ने इसको हराया था। तो ये उड़ीसा के राजा को पराजित किया। अगर राजा का नाम पूछता है तो उड़ीसा के राजा का नाम था उस समय गजपति नरेश प्रताप रुद्रदेव। क्वेश्चन नंबर चार है, कबीर, नानक, रामानंद सभी ने क्या किया? दिया है जाति प्रथा का समर्थन किया, स्त्री मुक्ति का समर्थन किया, मानवतावाद का प्रचार किया या राज सहायता प्राप्त की। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, मानवतावाद का प्रचार किए। तो कबीर, नानक, रामानंद ये सब जो है शिक्षाओं में प्रेम, भाईचारे, मानव कल्याण के लिए तत्व इनमें अंदर निहित था। तो एक प्रकार से इन्होंने जो है मानवता का प्रचार किए थे। सी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर पाँच है, फिरोज तुगलक ने क्या किया? फिरोज तुगलक ने क्या किया? जागीर व्यवस्था का पुनः प्रचलन किया, या जजिया समाप्त किया, या मंगोलों पर विजय प्राप्त की, या मेवाड़ पर विजय प्राप्त किया। तो फिरोज तुगलक ने क्या किया था? तो फिरोज तुगलक ने जो है जागीर व्यवस्था का पुनः प्रचलन किया। ये सही होगा इसमें, जागीर व्यवस्था का पुनः प्रचलन किया, पुनः प्रचलन किया। क्वेश्चन नंबर छः है, शेर शाह के भूमि प्रशासन की प्रमुख विशेषता कौन सी थी? शेर शाह के भूमि प्रशासन की प्रमुख विशेषता कौन सी थी? दिया इसमें रैयत के साथ सीधा बंदोबस्त, हिंदू जमींदारों के प्रति उदारता, या राजस्व अधिकारियों का स्थानांतरण नहीं करना, या सभी तीनों। तो शेर शाह के भूमि प्रशासन की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो भूमि प्रशासन की प्रमुख व्यवस्था थी रैयत के साथ सीधा बंदोबस्त, ये सही होगा। तो शेर शाह ने जो है लगान की जो व्यवस्था किया था अपने शासनकाल में, वह लगान जो है मुख्यतः रैयतवाड़ी व्यवस्था थी। और रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत ये व्यवस्था की गई थी कि जो कर लिया जाता था सीधे किसानों से प्रत्यक्ष रूप से स्थापित किया जाता था, इसमें कोई बिचौलिया या जमींदार नहीं था। इसी को रैयतवाड़ी व्यवस्था कहा जाता है। तो शेर शाह की भूमि प्रशासन की प्रमुख विशेषता है कि वो उनका जो है रैयत के साथ सीधा बंदोबस्त होता था। ये सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सात है, जियाउद्दीन बर्नी किसका समकालीन था? जियाउद्दीन बर्नी जो है किसका समकालीन था? बलबन का, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक या इब्राहिम लोदी। तो जियाउद्दीन बर्नी किसका समकालीन था? तो जियाउद्दीन बर्नी जो है ये समकालीन किसका था? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या इब्राहिम लोदी। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, मोहम्मद तुगलक। मोहम्मद तुगलक। तो जियाउद्दीन बर्नी जो है अलाउद्दीन के समय में दरबार में आया था और फिरोज शाह तुगलक के समय तक रहा और तारीख़ फिरोज शाही, फतवा जहांगीरी उसके प्रमुख जो है ग्रंथ है। तो ये बर्नी किसके समकालीन था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन था। इसमें आया राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, मोहम्मद तुगलक ने क्या किया? मोहम्मद तुगलक ने क्या किया? दिया है इसमें हिंदू राजाओं से मित्रता, बाह्य संकट का सामना नहीं किया, शक्तिशाली नौसेना स्थापित की या खुरासान विजय की योजना बनाई। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है खुरासान विजय की योजना बनाई थी। इसमें डी सही होगा राइट आंसर, खुरासान विजय की योजना बनाई थी, खुरासान विजय। क्वेश्चन नंबर नौ है, अलाउद्दीन खिलजी की बाजार नियंत्रण नीति का उद्देश्य क्या था? बाजार नियंत्रण नीति का उद्देश्य क्या था, ये पूछा जा रहा है। व्यापार तथा वाणिज्य को बढ़ाना, हिंदू व्यापारी वर्ग को दबाए रखना, शक्तिशाली कुलीन वर्ग को या कम खर्च पर विशाल सेना रखना। तो अलाउद्दीन खिलजी का बाजार नियंत्रण नीति का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था कम खर्च पर विशाल सेना रखना। डी सही होगा इसमें, कम खर्च पर विशाल सेना रखना। तो कम खर्च कैसे होगा? तो इसके लिए जो है वस्तुओं का एक रेट या मूल्य निश्चित किया ताकि सैनिकों को कम मूल्य पर वस्तुओं की प्राप्ति हो सके, ताकि जो कम वेतन दिया जाए उसमें उनका काम चल सके। ये व्यवस्था थी कम खर्च पर विशाल सेना रखना। तो बाजार नीति का जो है नियंत्रण बाजार नियंत्रण नीति का मुख्य उद्देश्य यही था कि कम खर्च पर विशाल सेना रखना। क्वेश्चन नंबर दस है, गजनी किस देश में है? गजनी किस देश में है? ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान या तुर्कस्तान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, अफगानिस्तान में। गजनी किस देश में है? अफगानिस्तान में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अकबर ने अकबर ने क्या किया था? काबुल खोया या बल्ख या बख्खा जीता या ईरानियों को पराजित किया या खानदेश और बरार जीता। तो अकबर ने क्या किया था? ये जो है खानदेश एवं बरार को जीता था। खानदेश एवं बरार, तो बरार को जीता था सोलह सौ ईस्वी में और खानदेश को जीता था पंद्रह सौ इक्यानवे में।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, जहांगीर ने, जहांगीर ने क्या किया? ये पूछा जा रहा है जहांगीर ने क्या किया। क्वेश्चन नंबर बारह है ये। कंधार को खोया, पुर्तगालियों से लड़ाई की, ईसाइयों पर अत्याचार किया या कोई विजय नहीं की। तो जहांगीर ने जो क्या किया था, कंधार को खो दिया। इसमें ये सही होगा, कंधार को खो दिया। तो 1621 में कंधार का घेरा डाला गया था पर्सिया, तो 1622 में उसे जीत लिया और शाहजहां के विद्रोह के कारण जो है जहांगीर कंधार की रक्षा और पुनः प्राप्त करने का प्रयत्न न कर सका। ये 1622 में खोया था ये। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भक्ति आंदोलन ने क्या प्रचारित किया? जन शिक्षा, ग्रामीण विकास, धार्मिक सहिष्णुता या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भक्ति आंदोलन द्वारा या ने क्या प्रचार किया था? तो ये प्रचार किया था धार्मिक सहिष्णुता। क्वेश्चन नंबर चौदह है, जरीब क्या है? जरीब क्या है? एक सैनिक पद है या यातायात का एक साधन है या शुल्क निर्धारण की एक पद्धति है या एक पुलिस थाना है। तो जरीब क्या है? तो जरीब जो है एक प्रकार की जो है शुल्क निर्धारण की एक पद्धति है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मराठों का इतिहास किसने लिखा? Colonel Tod, Henry Prinsep, Grant Duff या कोली कोंटी। मराठों का इतिहास किसने लिखा? तो मराठों का इतिहास लिखा गया था किसके द्वारा? ग्रांट डफ के द्वारा। किसके द्वारा? Grant Duff. Colonel Tod पूछेगा तो ये जो है राजपूतों का इतिहास लिखे थे। तो ग्रांट डफ जो है मराठों के इतिहास के लिए जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बलि का अर्थ राजा को, बलि का अर्थ राजा को क्या था? भगवान को समर्पण, व्यक्तिगत आयकर या सैनिक शक्ति या अंग रक्षा। तो बलि का अर्थ राजा को क्या था? व्यक्तिगत एक प्रकार का आयकर था। इसे देखा जाए तो ऋग्वैदिक काल में कर प्रणाली सुव्यवस्थित नहीं थी, लेकिन स्वयं राजा को उनका अंश स्वेच्छा से प्रजा देती थी, जिसको बलि कहा जाता था। तो बलि जो है एक प्रकार का व्यक्तिगत आयकर था, इसमें कोई दबाव नहीं था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मामल्लपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया? मामल्लपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया? चोल ने, पल्लव ने, चालुक्य ने या पांड्य ने? तो मामल्लपुरम का रथ मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? ये बनवाया गया था पल्लवों के द्वारा। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, पल्लव के द्वारा। हाँ, किसने बनवाया था, किस शासक ने, अगर ये पूछता है तो पल्लव राजा थे जिसका नाम था नरसिंह वर्मन। नरसिंह वर्मन ने, इन्होंने जो है मद्रास के निकट जो है सात रथ मंदिरों का निर्माण कराए थे और महाबलीपुरम में करवाए थे।
क्वेश्चन नंबर 18 है, पतंजलि लिखित पुस्तक क्या है? पतंजलि लिखित पुस्तक क्या है? रत्नावली, महाभाष्य, कीर्तांजलि, अष्टाध्यायी। तो पतंजलि लिखित पुस्तक का नाम है महाभाष्य, बी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 19 है, सही कथन आपको बताना है, इसमें से कौन सा कथन सही है। चंद्रगुप्त प्रथम और लिच्छवी मित्र थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के साम्राज्य में अफगानिस्तान सम्मिलित था। समुद्रगुप्त ने चाणक्य से विवाह किया। कुमारगुप्त हुणों द्वारा मारा गया। तो इसमें आपको सही पूछ रहा है, कौन सा इसमें ऑप्शन आपको सही लग रहा है, कौन सा सही कथन है इसमें। इसमें आपका राइट आंसर ए सही है। चंद्रगुप्त प्रथम और लिच्छवी दोनों क्या थे? मित्र थे, क्योंकि लिच्छवी वंश की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया गया था चंद्रगुप्त प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, सही उत्तर दर्शाइए हर्षवर्धन ने। सही उत्तर दर्शाना है हर्षवर्धन ने श्रीलंका में राजदूत भेजा या कामरूप के राजा से मित्रता की या द्वितीय बौद्ध परिषद बुलाई या वाकाटकों से लड़ाई की। सही उत्तर आपको दर्शाना है हर्षवर्धन ने क्या किया था। तो हर्षवर्धन ने जो है कामरूप के राजा से मित्रता की थी, बी सही होगा इसमें। कामरूप के राजा से मित्रता की थी किसने? हर्षवर्धन ने। तो ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।